गुड मॉर्णी स्टुडेंट पेटा जी आज असी करांगे इकांगी समुंदरू पार दी बैक एकसरसाइज जिदे वी चहीं कराक्टर स्केच करने ने ते नाले वर्ता लापस बंदी क्वेशन अंसर करने ने क्राक्टर स्केच भी चोहीं हर देव बाजवा और शरंजीत और मरसी दा क्राक्टर स्केच कर लाए ही बाकी दो रेंदे ने बलवंतर दी लो ते नाले दा सुख देव दा ठीक है बेटा बलवंतर दी लो पातर दा पातर चितरर करने हैं साब तो पहला ही जान पशान लिखां कि बलवंत्त तिन लो समुद्रू पार इक ांगी दा निमन पात्र है जासा कि मरसी दा च्युट्र जाजा रोल ही ऊसे तरह यों और इक नौजवान मुंड़ा है जो इक आंगी विच्छू उस दी समझदारी ते सूझ बूझ चल कदी है इसलेई ही ओ हर देव बाजवा नो कहिंदा है के एक पत्नी दे हुन्दे होए दुझे व्या दुझ्जा व्या कार लेना ना ता पार्त विच्छ सभीकार किता जन्दा है ते ना ही इंगलेंड विच्छ वो किसे भी मामले नो हल करन लेए सूझ बूझ तो काम लेना चाहुंदा है सेकेड पॉइंट है दलील नाल गाल करन वाला ते लो दी हर गाल बाद विच्छ दलील है ओ आपने नुक्ते नो दलील नाल पुस्ट करता है क्यूंकि ओक नून दी भी समझ रखदा है नेस्ट पॉइंट है स सरमसारी महसूस करने वाला तो लो ओधू बड़ी समसारी सरमसारी महसूस करदा है जदू हर देव दुवारा कीते तो खेबारे पता लगंदे मरसी सारिया पंजाबिया लई नफरत पड़े सबद वर्थ दी है सेकेंड हर दर आगया सुक देव बाजवा दा पातर चित्रन तो एदे विच जान पशान लिखांगे कि सुक देव समुंदरू पारी कांगी दा मुक पातर है और देव बाजवा दा प्रा है और अपनी परजाई नू उस दा स्वाग वापस दलाउन लई उस नाल आते उस दे पुत्तर नीटुना इंगलेंड पहुंच जाता है नमँर वन प्रजाई ता आदर सतिकार करनवाला ओ अपनी परजाई चरंजीत ता बहुत आदर सतिकार करता है ओ अपने पराहत हो building अपनी परजाई ता निर्धर बर्दास्ट नहीं करता है ना ही उसनों ये गालबर दासी कि कोई उस दी पर जाईनों शुट्र के है शुट्र दा मतलों कि पती दुवारा छड़ी हो यह अरता ठीक है ओ केंदा है कि ओ अपनी मावर्गी पर जाई दे वरुद बोलन वाले दी जबान काट देवेगा बेटा देवेगा ठीक है नास्ट है हो उसले वाला केंदा कि ओ अपनी पर जाईनों बड़े हो उसले नाल केंदा है कि जे उसने नीटूनू उस दे पिता दा प्यार नाद लाया ता ओ जाट दा पुतर नहीं साच दा पाख लेन वाला ओ तरकीब सोच लेन वाला वैकती है केंद मतलों कोई आईडिया सोच दा है ओ मतलों हार एक गालो नों बड़े चंगे टांगना जोजना बना के करता है ते तरकीब सोच दा है ओ शरंजीत नों परादे गुसे तो बचाओन लई उसनों मरसी दे कपड़े पाउन लई ते उस वाल वांग वाल सुगारन लई ते पिठा करके बैठा ले केंदा है कुर्बानी देन वाला केंदे ओ परादे परजाईदा कारवसां ली हर कुर्बानी देन ली त्यार हुंदा है जदू हर देव शरंजीत नों गोली मारन ली पिस्तोल चुकदा है ता ओ आप गया जान दा है दोहां दी आप सी चडप कारण गोली चाल जान दी है जो सुख देव दे मत्थे वीच लाग जान दी है इस तरह ओ उसनों उननानों मलावन ली अपनी जान दी कुर्बानी दे दिन दा ठीक है हुन है गेने वारता लाप सबंदी प्रशन उतर ता नों वारता लाप जड़ी कांगीरी वीच कीती होएगी ओदे इस बंदी क्वर्शन अंसर क्वर्शन दितते जानेगे जिदा तो ही अपनी सेंस यूज करके संटैंस वदिया जा बना के ते फे तो ही लाइना बनानी है ठीक है जिसना विखो पहला क्वर्शन है हर देवाज पास शर्ण जी तो नों के हो जैसे मान वीच समाज वीच शाड़ी के गया ही हुण वेखो इदे जे लिख्या गया उस परदेनिया वरतलाव के दे उनों मैं साथ समुंद्रों पार्तरम करम दी चक्की विचे इस तरी आदा दलिया करनवाले समाज शर्ण विचे शाड़ के सुरू करू हो गया हुण बतल यह नहीं दस्या कि हर देव जड़ा है किन्नों शाड़ के गया ही यह तो ही अपनी सैंस ना पूरी तरह संटैंस बनाओगी जिसना कि हर दा हर देव बाजवा शर्ण जी तुनू उस समाज विचे शाड़ के गया सी पेटा इदे विचे मिस्टेक होगी शाड़ क गया सी जित्थे तरम परमदी चक्की तक के ते अन्याए दा शिकारी स्थी दा दुनिया दलिया कार दिन दी कहांद मतलों कि जिरू पदी देवार शिड़ी हो यह औरता है उनों लोगी तान्डे मेरे मार देने ठीक है है हुआ समाज जिदे विच और तनों जीना बहुत मि यह जिस नाल ईसने शरंजीत तलाक लेन बारे चूठ बोल के इंग्लेंड विच्वया करवाया सी नास्ट क्क्रेशन है हर देवाजवा हर देवाजवा सोचदा है शरनजीत अपनी इस्तरी तरम रंघ न बहुंती है जिन्दगी गुजारेंगी तो ऊहsover इंग्लेंड नही पहुंच सकेगी मतलों यह सोचता है हुन हड़ एड़े ते वर्तालाप है मैंनू पहला ही शाक कसी ओ मेरे नाल अखा नहीं मला सकन गे यह शबद जड़े किसने किसनु के है हाँ डांसर है यह शबद शरंजीत ने बलवंत टिलो नू ओदू के है जदू ओदस्ता है कि पहला है जजन्धा है शरंजीत ज़दा मेरे कि शाकसी खता लगाजर किसनु फ़े शबदस्तागर आप पंजाबी लो का बराडरी जे होटा मतलब एक जड़ी इंगलेंड विच रहान वाली है ठीक है ओने पंजाबी भी इस तरह बोलनी है कि जड़ी मतलब थोड़ी इंगलेश नाल में आज होवे ठीक है तो एद विच ए शबद किसने किसनू के है हाट आंसर है इंदे कि ए शबद मरसी ने बलवंतट लोनों ओदू के है जड़ी सुख दे वाजवा तो अपने पती हर दे वाजवा दे इंडिया विच होए विया बारे सुन चुक्की हुन दी है ते फिर बलवंतट लो दे मू ए वी सुन लें दी है कि उस दे पती दा एक मुंडा वी है फिर अगया मरसी अपने नाल होए किस तो खेदी गाल कर दी है हाट अंसर है मरसी अपने नाल होए इस तो खेदी बारे गाल कर दी है कि उस दे पती बलवंत वाजवा ने उस नाल एक है के विया कराया सी कि इंडिया विच उस दा तलाग हो चुका है जड़ कि ए साब चूर सी मर्सी सरम की बाट शेम शेम क्यों कहनदी है हट अंसर है मर्सी नुँ जदु पता लगदा है कि हर देव वाजपा ने चूट बोल के उसना व्या करवाया है ता ओ सारे पंजाब ब्यानु थे उनना दी बरादरी नुँ चूठा समधी हुए कहनदी है कि उनना नू चूट बोलन लगया रतावी शरम नहीं आई ते ओ पूरी भी शरमी नाल अजेहा कर दे ते लोका नाल चूट बोल दे है ठीक है लास्ट राड इवारता लाप है मैं भी पंजाब तो चलन लगया कसम खादी उनने केंदे कि सुखदेव आजवा ने केड़ी कसम खादी सी हाड आंसर है सुखदेव ने कसम खादी सी कि आपनी पर जाएनू उसदा सवाग वापस करके देवेगा ते ओ इंगलेंड तो शुटर होके वापस नहीं जावेगी ते जह गई ता मेरी लास नो हो लांग जावेगी थीक हे पिटा इसससा मर्सी हर देव आजवें पतीते रोप जगया करा सकती है पर शरण जित अजेहा नहीं कार सकताई अप्ने अपनी दिश ने अपना कल्चर हो नहें खेगे इंगलेंड वे चाहिए कोई प्रोब्लम नहीं जे उना दे हस्मेंड वाइफ दी मिस अंडरेस्टेंडिंग है जा कोई गाल बाद होगी है जा कुछ गड़ा चलता है नहीं एक दुझे न नेप सकते तो उनना वस्तित लाग लेना ममुली गाल है पर अपने इंडिया दे शरण जीत दा द्याओर सी ठीक है द्याओर ते पा भी दा रिष्टा जाएं भी कह सकते हो ठीक है इस तरह हां डाजड़ा है गया कांगी समुद्रों पार एदे मतलब पूरे क्रैक्टर स्कैच भी होगे ने तो वर्तालाब सबंदिक प्रशन तुरे भी होगे ननू किए